इस वीडियो में आज हम common types of communication port पढ़ेंगे। यानी कि हमने क्या पढ़ना है, हमने Communication port के बारे में पढ़ना है। तो पहले हमें पता होना चाहिए कि पोर्ट किसे कहते हैं। पोर्ट कहते हैं जगह को, जिसे हम आ-, आ-, आसान इंग्लिश ज़बान में कहते हैं स्पेस। पोर्ट हमारे पास स्पेस को कहा जाता है। और कम्युनिकेशन कहते हैं राब्ते को या अपना पैगाम एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना। यानी कि कंप्यूटर के अंदर वो जगह जहां से कोई भी डेटा उस तक पहुंचता है, कम्युनिकेट होता है, उस जगह को Communication port कहा जाता है। और ये जो Communication port है ये दरअसल इस्तेमाल क्यों होती है, स्पेस क्यों इस्तेमाल होती है? ये कंप्यूटर और मुख्तलिफ पेरिफेरल डिवाइसेस, पेरिफेरल डिवाइसेस वो होती हैं जो कंप्यूटर के साथ कनेक्ट की जा सकती हैं। मिसाल के तौर पे माउस, कीबोर्ड, हेडफोन, प्रिंटर, ये वो तमाम डिवाइसेस हैं जो कि आपने देखी होंगी अपने कंप्यूटर जब भी आपने इस्तेमाल किया होगा। इन्हें पेरिफेरल डिवाइसेस कहा जाता है। इनकी कम्युनिकेशन के लिए यानी डाटा इनके ज़रिए कंप्यूटर तक पहुंच सके, कम्युनिकेट कर सके, तो वहां पे हमें क्या करना पड़ता है, एक पोर्ट की ज़रूरत पड़ती है जहां पे ये डिवाइसेस कनेक्ट होती हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि अगर आपने माउस कनेक्ट करना है, माउस की तार आपने जहां जोड़नी है, वो जगह हमारे पास Communication port है। बल्कि अक्सर आप अगर कंप्यूटर की, जो आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर है, अगर आप उसकी बैक साइड पे देखें तो आपको इस तरह की मुख्तलिफ पोर्ट्स नज़र आएंगी। ये वो जगह हैं जहां पे हम अपनी पेरिफेरल डिवाइसेस, अपने mouse, keyboard, monitor, printer, headphones, इन तमाम डिवाइसेस को यहाँ पे हम कनेक्ट करते हैं, जोड़ते हैं। अब ये Communication port का हमें अंदाज़ा हो गया है कि ये क्या होती है। अब Communication port या जिन्हें कंप्यूटर पोर्ट भी कहा जाता है, अब हम क्या करते हैं, इसके मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सबसे पहली एग्जाम्पल हम देखेंगे, कंप्यूटर की बैक साइड पे आपको एक पोर्ट नजर आएगी, इसे पी एस टू पोर्ट या पी एस टू कनेक्टर कहा जाता है। ये इस्तेमाल होती है, ये पोर्ट इस्तेमाल होती है क्यों? आ, माउस और कीबोर्ड को कनेक्ट करने के लिए। अब इसमें फ़र्क करने के लिए कि इसमें से कौन सी पोर्ट माउस के लिए है और कौन सी पोर्ट कीबोर्ड के लिए है, तो कंप्यूटर नहीं पहचान पाता। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि यहाँ पे हमने कलर कोड कर दिया है। कलर कोड के मुताबिक यहाँ पे जो हमारे पास ग्रीन पोर्ट आपको नज़र आ रही है, ये जो ग्रीन पोर्ट है ये इस्तेमाल हो रही है माउस के लिए। यहाँ पे हम लिख देते हैं साथ में कि ये इस्तेमाल हो रही है माउस के लिए। और इसके साथ जो आपको पर्पल पोर्ट नज़र आ रही है ये इस्तेमाल हो रही है कीबोर्ड के लिए। यहाँ पे आप क्या करेंगे, अपना कीबोर्ड कनेक्ट करेंगे।
और इस पोर्ट को पी एस टू कनेक्टर कहा जाता है। अब अगर हम इसका थोड़ा सा तफसील के साथ जायज़ा लें तो इस पोर्ट के अंदर सिक्स पिन्स लगी होती हैं, इन्हें सिक्स पिन कनेक्टर भी कहा जाता है। हर पिन जो होती है उसका एक ख़ास मकसद होता है, जैसे कि यहाँ पे एक टेबल दिखाया गया है और इस टेबल के अंदर हर पिन के ऊपर एक नंबर दिया गया है और उस नंबर के मुताबिक बताया गया है कि इस पिन का क्या काम है। जो पहली पिन है यहाँ पे हमारा एक्चुअल जो हमारा बाइनरी डेटा है वो ट्रैवल करता है। जो सेकंड पिन है ये न्यूट्रल रहती है यहाँ पे। थर्ड पिन जो है ये ग्राउंड के लिए इस्तेमाल होती है। ये इलेक्ट्रिकल जब भी ट्रांसमिशन होती है, डाटा ट्रांसमिशन होती है, तो हमारे लिए ग्राउंड रखना बहुत ज़रूरी होता है ताकि जो हमारे पास डिफरेंट पिन्स हैं ये आपस में एक दूसरे से फासले पर रहें, क्योंकि अगर ये आपस में एक दूसरे से मिल जाती हैं तो फिर यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो सकता है और हमारी ये डिवाइस जल सकती है। और जो फोर्थ पिन है यहाँ पे हमारा वोल्टेज मेंटेन होता है। फिफ्थ पिन में हमारा क्लॉक यानी कि आपकी जो इनपुट डिवाइस है ये कनेक्टेड है आपके सीपीयू के साथ। जब कभी भी एक सिग्नल ट्रांसफ़र होता है तो उसमें हमारी एक क्लॉक सिग्नल का इस्तेमाल होता है। इससे पता चलता है कि एक सिग्नल ट्रांसमिट हो गया है या एक सिग्नल चला गया है। उसके बाद जब अगला सिग्नल चलता है तो उसके लिए फिर अगली क्लॉक चलती है। हर सिग्नल पे एक एक क्लॉक चलती है। और इसी तरह जो हमारे पास सिक्स पोर्ट है इसके अंदर भी कोई कनेक्शन नहीं दिया गया। तो आपने देखा कि यहाँ पे ये पोर्ट्स किस तरह से कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं और एक एक चीज़ का इसके अंदर ख्याल रखा जाता है। Communication port में हम दूसरी एग्जांपल यहाँ पे पढ़ेंगे H D M I high definition media interface. H D M I port जो है ये इस्तेमाल होती है कंप्यूटर मॉनिटर्स को कनेक्ट करने के लिए, या अगर आपने अपने कंप्यूटर के साथ टीवी कनेक्ट करना है, एलईडी कनेक्ट करना है, उसे कनेक्ट करने के लिए, जोड़ने के लिए, ब्लू रे प्लेयर यानी सीडी प्लेयर जो होते हैं सिंपल, उन्हें जोड़ने के लिए, या कैमरास को कनेक्ट करने के लिए हम H D M I port का इस्तेमाल करते हैं। इसके अंदर हाई डेफिनेशन क्यों इस्तेमाल किया गया है? क्योंकि इसके अंदर जो हमारे पास इमेज की या तस्वीर की जो क्वालिटी होती है वो बहुत ही अच्छी होती है, इसीलिए इसे हाई डेफिनेशन कहते हैं। मीडिया इंटरफेस यानी यहाँ पे तमाम ही मीडिया डिवाइसेस हैं, इंटरफेस कहते हैं वो जगह जहाँ पे कनेक्ट किया जा रहा है। तो एच डी एम आई वो इंटरफेस है, वो जगह है जहाँ पे हम इन तमाम डिवाइसेस को कनेक्ट करते हैं। इसको अगर आप देखना चाहें तो ये इस तरह से मौजूद होती है आपकी कंप्यूटर में। यहाँ पे हम अपनी H D M I high definition media interface cable plug करते हैं, जिससे हमारा कंप्यूटर मॉनिटर, कैमरा या किसी भी एलईडी के साथ कनेक्ट हो जाता है, जुड़ जाता है। इसके बाद हम एक और पोर्ट पढ़ते हैं जो कि इंटरनेट को आपके कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल होती है। आपने अक्सर इंटरनेट की वायर अपने कंप्यूटर के साथ लगाई होगी, जहाँ पे आप अपनी इंटरनेट की, यानी कि आप अपनी ईथरनेट वायर जहाँ पे लगाते हैं, उस पोर्ट को कहा जाता है R J forty five Ethernet port, और वो इस शक्ल की होती है। यहाँ पे जब आप इसको कनेक्ट करते हैं तो आपके कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्ट हो जाता है और इंटरनेट की सारी कम्युनिकेशन, सारा डाटा आपके कंप्यूटर तक पहुँचता है। इसे आर जे क्यों कहा जाता है? आर जे इस्तेमाल होता है रजिस्टर्ड जैक के तौर पे, यानी इसे रजिस्टर्ड जैक कहा जाता है। जैक एक इंग्लिश का वर्ड है जो कि इस्तेमाल होता है, कहीं पे भी आप कोई स्विच लगाते हैं वो दरअसल एक जैक कहलाता है। और उसी से ही बिल्कुल मिलती जुलती छोटी सी एक पोर्ट होती है, इसे मॉडम पोर्ट कहा जाता है। ये आर जे इलेवन पोर्ट है। यहाँ पे आपकी टेलीफोन वायर कनेक्ट होती है। याद रहे कि जब भी आपने टेलीफोन वायर कनेक्ट करनी होगी तो आप उसको R J one one modem port पे लगाएंगे, लेकिन अगर आपने ईथरनेट वायर कनेक्ट करनी है तो फिर आप उसको यहाँ पे लगाएंगे। और यहाँ पे जो आपका ब्लू कलर का जो आपका एक कनेक्टर होता है, जो जिसके साथ कनेक्ट होता है, उसे R J forty five connector कहा जाता है। इसे आप अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये वो R J forty five connector है जो कि हमारी यहाँ पे ईथरनेट की जो इंटरनेट की जो पोर्ट है R J forty five port, यहाँ पे आके इसे हम कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरह की हमारे पास बहुत सारी पोर्ट्स हैं। इसमें से कुछ पोर्ट्स हमने डिस्कस की हैं। P S two, P S T, P S two connector जो कि माउस कीबोर्ड के लिए इस्तेमाल होती हैं, गेम पोर्ट्स जहाँ पे हम अपनी गेम की डिवाइसेस लगा सकते हैं, और डिफरेंट पावर चार्जेस जो हैं वो भी हमारे पास पोर्ट की ही एक एग्जांपल आती है। जैसे कि अगर आप लैपटॉप में पावर चार्जर लगा रहे हैं वो भी एक पोर्ट है। लेकिन अब हुआ ये है कि आपको जैसे कि इस पिक्चर में नज़र आ रहा है कि इन तमाम पोर्ट्स को लेटेस्ट जो हमारे पास टेक्नोलॉजी आई है वो है यूएसबी पोर्ट, जिसने इन तमाम पोर्ट्स को रिप्लेस कर दिया गया और इसे कहा जाता है गेम चेंजर पोर्ट। और यूएसबी पोर्ट की मदद से अब आप अगर माउस कनेक्ट कर रहे हैं उसको भी आप यूएसबी के ज़रिए कनेक्ट कर रहे हैं, यूएसबी पोर्ट पे लगा रहे होते हैं। कीबोर्ड अगर आपके पास है तो कीबोर्ड भी आप यूएसबी पोर्ट पे लगा रहे होते हैं। तो इस वजह से यूएसबी पोर्ट की वजह से हमारी जो इलेक्ट हमारी जो कंप्यूटिंग डिवाइसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल हो गई हैं। हमारे पास जो पुराने ज़माने के कंप्यूटर थे उसमें आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ आपको कलरफुल रंग बिरंगी पोर्ट्स, हर डिवाइस के लिए अलहदा पोर्ट हमें रखनी पड़ती थी। लेकिन अब जो हमारी मॉडर्न डिवाइसेस आ रही हैं उसमें इतनी ज़्यादा पोर्ट्स आपको नज़र नहीं आएंगी, क्योंकि अब हमें बहुत ही सिंपल कर दिया गया है यूएसबी पोर्ट। एक ही यूएसबी पोर्ट में माउस भी कनेक्ट हो सकता है, कीबोर्ड भी कनेक्ट हो सकता है, आपका पावर चार्जर भी लग सकता है और बहुत कुछ आप उसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है कि Communication Port किसे कहा जाता है, कंप्यूटर में मुख्तलिफ Communication पोर्ट्स की कौन-कौन सी टाइप्स हैं और उसको हमने मुख्तलिफ एग्जाम्पल से समझा है।